नमस्कार, आपका स्वागत है HDV News देख रहे हैं आप। सर, आपका डिबेट में स्वागत है एक बार फिर से। और आज हम चर्चा करेंगे डिबेट में कि बिहार में Bageshwar Dham के बाबा Dhirendra Shastri जी पहुंचते हैं, 10 लाख लोगों की भीड़ आती है और वो मंच से कहीं ना कहीं आपको बता दें कि अपने कार्यक्रम को स्थगित कर देते हैं आधे समय से ही और कहते हैं कि आप सबसे मेरा अनुरोध है कि कल इतनी भीड़ लेकर ना आए। अब सर देखिए, भीड़ को देखकर क्या महागठबंधन में फूट पड़ा है? आपको बता दें ताजा अपडेट, बिहार में Dhirendra Shastri का समर्थन भी लोग कर रहे हैं, नेतागण, और विरोध भी कर रहे हैं। महामंत्रिमंडल में फूट पड़ी है महागठबंधन में। आपको बता दें, तेज प्रताप यादव, लालू प्रसाद यादव के बेटे, उन्होंने विरोध किया है, तो वहीं नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में शामिल निर्दलीय, आपको बता दें, प्रत्याशी सुमित कुमार ने समर्थन दे दिया है। और राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने विरोध किया है, कहा है संविधान में बाबा अंबेडकर जी के हिसाब से चला जाता है, यहाँ पर ये नहीं होना चाहिए क्योंकि उन्होंने हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग कर दी है। ऐसे में सर आपकी टिप्पणी बेहद खास है आज के दिन, महागठबंधन में क्या असर और क्या लगता है नीतीश कुमार वर्सेस राजद अब हो जाएगा, क्योंकि दोनों नेताओं में समर्थन नहीं दिखाई दे रहा है बाबा को लेकर?
देखिए, ऐसा है, इसमें क्या है, इसमें दो चीज़ें आ रही हैं।
हम्म।
एक तो राजद तो विरोध कर रहा है ज़बरदस्त, और जदयू में भी हकीकत यह है कि बहुत सा विधायक खामोश है, वो अंदर से सहमत है।
हम्म। हम्म।
एक नई बात देखी गई है कि तमाम विधायकों के परिवार उसमें गए हैं, ये चीज़ देखी गई।
हम्म। हम्म।
अब आपको बताना है, उनके मंत्रिमंडल का भी एक व्यक्ति है सुमित, तो उसने खुल करके सपोर्ट किया है।
जी जी जी, नीतीश कुमार के। हम्म।
और हकीकत यह है कि जदयू में काफ़ी लोग अंदर से सपोर्ट कर रहे हैं, मगर चूंकि पार्टी की मजबूरी सरकार चलानी है और नीतीश को अगर मुख्यमंत्री रहना है तो लालू के और लालू के बेटे की बात माननी होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तेज प्रताप बहुत ज़्यादा विरोधी हैं और tejashwi, उन लोगों का ये कहना है, लालू का पूरा परिवार विरोधी है, उनका ये कहना है कि ये लोग बड़े गलत लोग हैं और अच्छे नहीं हैं, इनका वो विरोध होना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
वहीं लालू की बेटी ने भी कहा है कि बाबा ऐसा कर देंगे, चमत्कार कर दें, बिहार को बृहद बिहार राज्य और बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिला दें।
हम्म।
ये उनकी बेटी ने कहा है, जो उनकी बेटी है उनकी इनकी लालू जी की, तो उसने कहा ये।
हम्म। लालू की। हम्म।
मगर आपको बताना है, हकीकत ये है कि एक मॉस्कॉम जर्नलिज्म में एक चीज़ पढ़ाई जाती है, rule of mass gathering, exact कितनी भीड़ है।
hmm. हम्म।
तो उसमें क्या होता है, मोस्टली जैसे पत्रकार वहाँ आगे बैठे होते हैं तो वो भीड़ का आइडिया ले लेते हैं या इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट के लोग ले पाते हैं।
हम्म।
नेता लोग अधिकतर बोलते हैं कि लाखों की भीड़ आई, जबकि लाखों की भीड़ कहीं होती नहीं।
हम्म।
एक फिट पर स्क्वायर के हिसाब से भीड़ का आंकड़ा होता है। नेता लोग क्या करते हैं, आगे काफ़ी स्पेस छोटा रहता है, फिर उसमें कुर्सियाँ रख दी जाती हैं, थोड़ा स्पेस रहता है, पीछे भीड़ दिखाई देती है।
हम्म। हम्म।
मगर यहाँ जो बाबा वाला है वो चीज़ जस्ट उल्टी है। वहाँ पे भीड़ के रेले थे, एक के ऊपर एक बिल्कुल चढ़े हुए थे लोग और बिल्कुल फासला था ही नहीं हर आदमी तो होता क्या है कि जब ऐसा फासला नहीं होता है, आदमी को एक फीट के का स्पेस लेना चाहिए।
हम्म। हाँ। हम्म।
अगर एक फीट स्क्वायर के हिसाब से पर आदमी जोड़ेंगे तो वहाँ पे ये पोजीशन थी, एक फुट स्क्वायर पे तीन आदमी आ रहे थे, एक तो पूर्ण आ रहा था, दो आधा आधा, तो कैलकुलेशन निकालना भी बड़ा टफ था।
हम्म। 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 बिल्कुल।
उस हिसाब से आपको बताना है कि भीड़ दस लाख के करीब थी।
करीब थी, बिल्कुल।
एक नियम है, इंटरनेशनल लॉ है और इंडिया में भी कि कहीं पर भी अगर पाँच छः लाख से अधिक हो तो मोस्टली मीडिया के लोग या I S I P S कभी आगे बैठते कभी हंसते नहीं।
हम्म।
लोग क्या होते बैठे बैठे एकदम से वहीं बैठे एकदम से पेशाब गिरने लगी तो कोई सब लोग खामोश रहते, इसलिए ये व्यक्ति किसी की भी पोजीशन हो सकती है, लोगों का क्या हो सकती है, लैट्रिन हो सकती है, हार्ट अटैक हो सकता है, चूँकि आदमी दूर जा नहीं सकता है।
हम्म।
तो ऐसे वक्त क्या होता है कि प्रशासन तुरंत ही उनको बोलता है और प्रशासन की जिम्मेदारी होती है, प्रशासन उनको समझाता है।
हम्म।
ऐसे वक्त ऑक्सीजन नहीं मिलती है और लोगों के मरने की पोजीशन आ जाती है।
हम्म।
उसका एकदम से दिखाई भी देता है, मन से भी लोग जान जाते हैं, देखिए लोग विचलित हो रहे हैं, लोग वो हो रहे हैं, और बड़ी तेज़ी से लोग मरते हैं, उसमें तबीयत खराब बड़ी तेज़ी से।
बिल्कुल।
अगर दो तीन लोगों को चक्कर आया तो एकदम से।
बिल्कुल।
हकीकत है तमाम रैलियों में ऐसा हुआ।
हम्म।
नेता सुभाष चंद्र बोस की हर रैली में हर एक उसको सुनने के लिए भीड़ लगती थी, जयप्रकाश नारायण में होती थी और कई लोगों ने मीटिंग छोड़ी।
हम्म।
पटना में मैं आपको बता रहा हूँ, एक बार modi ने एक रैली की थी, उसमें बम चले थे खूब और modi बोलते, जब modi ने देखा कि लोग इतनी ज़्यादा भीड़ है, तब modi ने वहीं पे रैली रोक दी और कहा कि आप लोग सीधे अपने, जबकि उनके ऊपर बम चले थे और बम के लोग पकड़े गए थे।
हम्म।
यहाँ भी कोशिश हुई, मगर बाबा के समर्थक इतने ज़बरदस्त आए थे दो दिन पहले से और उनके आयोजक वगैरह कोई पकड़ा जाने लगा सब।
हम्म।
तो भीड़ देख करके बाद में जब बाबा को समझाया गया और शासन प्रशासन सब लोग, उसमें क्या है फिर इन्होंने क्या किया, उसको कैंसिल कर दिया।
हम्म। जी।
इसलिए कैंसिल किया, अगर कैंसिल ना करते, टेम्परेचर पटना का 42 डिग्री सेल्सियस है, आपको बता रहे फोर्टी टू काफ़ी होता।
हम्म। हम्म।
अंदर को जो वो टेम्परेचर होता है जिसमें कोई भीड़ नहीं होती है, ये भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, तो बॉडी जब पास पास होती है तो टेम्परेचर अधिक हो जाता है।
हम्म। हम्म।
जाड़े में भी अगर मान लीजिए बहुत जाड़ा लग रहा है, अगर एक कमरे में बीस लोग तो उतना जाड़ा नहीं लगेगा, एक बॉडी का टेम्परेचर होता है।
हम्म। हम्म।
तो वो क्या है, वास्तव में वहाँ टेम्परेचर फिफ्टी से ऊपर निकल गया था। जब फिफ्टी से ऊपर निकल जाता तो लोग खुद कहने लगते हैं सांस लेने में तकलीफ हो रही थी हकीकत।
बिल्कुल।
मगर वहाँ पे चूंकि बिल पावर लोगों की स्ट्रांग थी, दूसरी धार्मिक उसमें क्या होता है, जैसे लोग पहाड़ चढ़ जाते हैं, वो चढ़ जाते हैं, तो बिल पावर स्ट्रांग और दूसरे धार्मिक भावनाओं में उसमें क्या होता है कि आदमी को लगता नहीं। अगर ये कैंसिल ना करते हैं तो निश्चित आपको बताना है काफ़ी लोग उसमें।
हम्म।
अब आपको बताना है कि वहाँ पे विरोध वाली बात, विरोध की पूरी तैयारी थी और तेजस्वी यादव, तेज यादव या लालू यादव के फैमिली जो है अगर किसी के विरोध करती है तो खुल के करती है, डरती दबती नहीं है, वो हर संघर्ष के लिए तैयार रहते, वो लोग तैयार थे।
हम्म।
मगर जो भीड़ आई उसमें महिलाएं ज़्यादा थी, बड़ी तेज़ी से आई वहाँ पे मैदान में।
जी।
पहले लोगों ने हटाने की कोशिश की कि कल आना जब रैली है, मगर लोग पहले से आके वहाँ सो गए, बैठ गए। दूसरी क्या थी, पूरे पटना में या पूरे वहाँ पे आसपास पानी नहीं था नहाने के लिए, ये एक प्रॉब्लम रही।
जी। हम्म।
हालांकि प्रशासन ने ऐसी वहाँ पे व्यवस्था कर दी थी कि रैली अपने आप ही लोग ख़त्म करके चले जाएंगे, क्योंकि उन्होंने कोई व्यवस्था उनको दी नहीं।
हम्म।
अच्छा, आसपास पानी ना आना नहाने के लिए, तो आदमी थोड़ा, बाबा जी ने जब ये सब महसूस किया तो उन्होंने, अब विरोध का ये पोजीशन रही कि विरोध में पूरी सरकार लगी रही। वहीं चूंकि उनकी भीड़ थी तो उनके समर्थक भी बहुत ज़बरदस्त है, सभी मंत्री पहुंच गए, अश्विनी चौबे पहुंच गए, सम्राट पहुंच गए, और वो वो चले गए, वो पटना के सांसद चले गए, रामकृपाल यादव पहुंच गए, सारे जितने बीजेपी और मनोज तिवारी उनकी खुद गाड़ी ड्राइव कर।
जी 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 जी।
हकीकत ये है कि आपको बताना है कि इन नेताओं की इतनी वैल्यू नहीं हो गई, बाबा के उसमें भीड़ उमड़ती है, कैसे आती ये चीज़ समझ पाने की मुश्किल। अगर उसमें कोई टेक्निक होती तो लोग अपनाते, कोई टेक्निक या कुछ सभी लोग वो करते हैं, नेता लोग करते हैं।
हम्म।
हकीकत है वो अपनी बसें भेजते हैं, अपनी गाड़ियां भेजते हैं, लोगों को खाने की व्यवस्था करते हैं, जाते समय लौटते समय पैसे मिलते, पहले पैसे मिलते, पहले से तैयारी होती महीने भर से।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है।
मगर बाबा के उसमें कैसे लोग आ रहे हैं, ये आम आदमी के या हम लोगों के भी समझ से बाहर है।
बाहर है। सर, तो महागठबंधन में क्या असर पड़ेगा? नीतीश कुमार को क्या झटका लग सकता है? उनके मंत्री तो बोल रहे हैं अच्छे हैं, मतलब समर्थन दे रहे हैं, और इधर तेजस्वी यादव विरोध कर रहे हैं, तो ऐसे में नीतीश कुमार के ऊपर सारी बागडोर आ जाएगी, कैसे संभालेंगे नेताओं को?
आप ठीक कह रहे हैं, जितना भी नेता जात के लोग हैं, ये अगर कोई भाषण देते हैं तो जिस भी बिरादरी का उस बिरादरी के लोगों को ध्यान रहता है दो तीन चार रोज पाँच रोज, उसके बाद वो लोग भूल जाते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
मगर अगर उसमें जातिगत या उससे बंधे हुए हैं, वो मिलते रहते हैं, अधिकतर मीटिंग होती रहती है, चाय पानी नाश्ता करते रहते हैं, तो वो उसी के आस्थावान कार्यकर्ता हो जाते हैं, मगर वो सर्वत्र नहीं होते।
हम्म हम्म।
इनके साथ पोजीशन जस्ट अलग है। इनके साथ जो आदमी है ये जो बोल रहे हैं वो ले करके उसके जो मानस पटल में आ गया उसको मिटा पाना एक दो साल तीन चार साल बहुत मुश्किल है।
मुश्किल है। जी जी जी।
दूसरी आपको बताना है, बागेश्वर महाराज के पीछे जबरदस्त लोग लोग जो समझदार लोग हैं उनका काम ये है कि कोई आदमी जैसे नेता जात के लोग, इवन पत्रकारिता में भी आजकल लोग ऐसे हो गए हैं, हैं हर जगह ये हो गए जिनका काम होता है, जो बड़े बड़े अधिकारी हैं कि दूसरे के पास अगर माल आ रहा है या भीड़ आ रही कहाँ से आ रहा पता लगाओ, तो मेरे पास भी आए तो चुपचाप पता लगाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
बाबा जी के लिए इसलिए लोग लगे रहे, मीडिया से लेकर सब लोग।
हम्म।
इतनी कम एज में बाबा जी जितना बोलते हैं और जितना ज़बरदस्त, तो कहीं ना कहीं कुछ है कि लोग भी बड़ा ताजुब मान रहे हैं, जो होशियार लोग हैं जो वहाँ, हाँ हाँ, तो आपको बताना जैसे मीडिया के लोग, सब लोग और कई अधिकारी, कई नेता कि बाबा के पास, बाबा के पास क्या जादू है, तो कोई ना कोई इनका है चमत्कार या जादू।
बहुत हम्म। समर्थक ज्यादा है बाबा के। हाँ। ठीक है।
मगर ऐसा नहीं कि ये बिल्कुल नोट छाप के दे दें या डॉलर या ऐसे कर दें, बिल्कुल सोना दे दें पाँच किलो, ऐसा कहीं कुछ नहीं है।
हम्म।
मगर ये है कि बाबा का बोलने की स्टाइल जितना टू the point बोल लेना इतनी कम एज में। इन्होंने एक बात और बोली वहाँ पे, हिंदू राष्ट्र वाली बात बोली, बोले ये हिंदू राज्य था और जल्द घोषणा हो जाएगी।
ठीक है। हम्म।
वो चीज़ भी थोड़ा सा जिस कॉन्फिडेंस से बोल रहे हैं उस कॉन्फिडेंस से थोड़ा अधिकारी वगैरह डर जाते हैं कि इनकी एक तो एज कम कोई बात हो जाए तो पीछे हटने वाले नहीं।
हम्म। हम्म।
वैसे इनका विरोध होता हो, इनको रैली किसी भी सूरत में नीतीश न करने देते, मगर वो लोग जान गए थे कि बाबा भी से भी अगर किसी ने जिद की तो बाबा भी जिद्दी हैं और बाबा भी वो, तो बाबा भी विरोध करेंगे।
हम्म। हम्म। ठीक।
इसीलिए आज क्या हुआ कि इन लोगों ने जब फ़ायदा उठाने का भया तो आप समझ लीजिए कि इन्होंने भी विरोध किया। ये सुमित निर्दलीय सुमित जो है मंत्री, उन्होंने तो खैर बाबा जी का खुलकर समर्थन किया और कुछ इनके परिवार के लोग पहुंचे।
समर्थन किया है।
वहीं तेज प्रताप ने जबरदस्त विरोध किया, बोले हिंदू मुस्लिम, सुरेंद्र राम ने विरोध किया और तमाम ऐसे वो थे जिन्होंने विरोध किया।
ठीक है।
लालू की बेटी ने भी कहा कि इसको बृहत राज्य और विशेष राज्य का दर्जा दिला दें। मगर अगर देखा जाए तो वास्तव में बैक फुट में लालू की लॉबी और नीतीश की लॉबी बैक फुट में आ गई।
ठीक है, ठीक है। आ गई क्योंकि समर्थक ज्यादा थे।
और दूसरी बात है, बिहार के इतिहास में ये एक बहुत बड़ी लकीर होगा।
ठीक है। हम्म।
मैंने जयप्रकाश नारायण की रैली पटना में देखी है, उससे चार गुना ज़्यादा भीड़ थी।
हम्म। हम्म।
जयप्रकाश जी ने वहाँ से कहा था डरो मत, हम जिंदा हैं, तो पूरे देश में आवाज़ गई थी, लोग कूदने लगे थे और इंदिरा गांधी उसमें दब गई थी।
ठीक है।
ये बाबा जी जो हैं, ये बाबा जी का जो है बहुत साफ कहना, कम एज का, इनकी आवाज़ में एक अलग मधुरता टाइप की है जो लोगों के ये बात बहुत दूर तलक जाएगी।
ठीक है।
और जो बाबा बोल गए हैं तो उसमें आप देखिएगा कि ये बिहार के लिए ये अपने आप में एक ट्विस्ट है।
हम्म। हम्म।
और लालू और उनके लिए अगर लालू उन्होंने कोई टकराव लिया तो निश्चित तौर पर ये उनके पतन का कारण होगा लालू और उनके लिए।
ठीक है। तो देखिए यहाँ पर साफ तौर पर वरिष्ठ पत्रकार जी का कहना है कि अगर बाबा का विरोध ज्यादा होता है, जो देखा जा रहा है महागठबंधन के कुछ नेता कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में ऐसे नेता हैं जो बाबा का जबरदस्त समर्थन कर रहे हैं। ऐसे में अब नीतीश कुमार क्या एक्शन लेते हैं देखने वाली बात होगी। क्या महागठबंधन में फूट पड़ेगा?
क्योंकि बाबा Dhirendra Shastri के भीड़ इतनी ज्यादा इकट्ठा हो गई कि 10 लाख लोग संभालने मुश्किल हो गए थे। और इसी तरीके से देखने वाली बात यह हो जाएगी कि बिहार सरकार हिंदू राष्ट्र बनाने को लेकर किस तरीके से इस मामले को सुलझाती है और आगे बाबा के समर्थन में कई ऐसे नेता हैं जो आते हुए दिखाई देंगे। ऐसे में नीतीश कुमार के ऊपर क्या गहरा असर होगा, तो इसको देखने के लिए बने रहिए HDV News के साथ। सर बहुत शुक्रिया आपका डिबेट में जुड़ने के लिए और आपकी जो भी राय हो आप कमेंट करके बता सकते हैं।